Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं अभिनय दीक्षित आज आप सभी लोगों से IBPS RRB agriculture officer exam के बारे में डिस्कस करूंगा। ये एग्ज़ाम अभी रिसेंटली 2022 में कंडक्ट हुआ है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी ऑथेंटिक आंसर की के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप IBPS RRB agriculture officer exam की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको अफोर्डेबल प्राइस पे ओनली 699 रुपीज़ में इसका कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा agriculture gk प्लेटफॉर्म पे। इस कोर्स में हम आपको प्रोवाइड करेंगे फुल स्टडी मटेरियल जो कि आपका प्रिंटेबल रहेगा और आपको एग्रीकल्चर कंप्यूटर और नाबार्ड नॉर्म का नोट्स मिलेगा। इसमें करंट अफेयर की ई बुक आपको दी जाएगी और क्वालिटी कंटेंट दिया जाएगा आपको। इसमें आपको मॉक टेस्ट भी दिए जाएंगे। इस कोर्स को बाय करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। Agriculture gk ऐप को आप इंस्टॉल कर सकते हो या आप हमारी वेबसाइट से इस कोर्स को बाय कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन के बारे में। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, the row seed cum fertilizer drill operated at forwarded speed of 5 kilometre per hour with field efficiency of 80% having row spacing of 200 millimeter will have capacity। ये क्वेश्चन आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग पार्ट का था। चलिए जानते हैं इसके ऑप्शंस के बारे में। तो ये आपके ऑप्शंस थे दोस्तों, और इसका जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा option A 0.72 hectare per hour. ये इसका हो जाएगा राइट आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दो देख लेते हैं आपका क्या आया था। ये आपका क्वेश्चन नंबर दो था, the toxic principle detrimental to animal health and found in subabul is. इसका जो राइट उत्तर होगा आपका वो आपका दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन बी मिमोसाइन। ये एक टॉक्सिक केमिकल होता है जो कि आपका सुबबूल प्लांट में पाया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं सुबबूल प्लांट के बारे में। तो जो आपका सुबबूल होता है इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? ल्यूसिनिया ल्यूकोसिफेला। और ये इसको जो है wild tamarind, white babool, lead tree के नाम से भी जानते हैं। इसको हिंदी में सफ़ेद बबूल और बंगाली में सुबबूल के नाम से जानते हैं। और ये एक जो है ट्रॉपिकल फॉडर क्रॉप है। इसको एज अ फॉडर यूज किया जाता है ट्रॉपिकल्स एरिया में। और जो सुबबूल होता है इसके सीड में मिमोसाइड नाम का एक ग्लूकोसाइड पाया जाता है जो कि टॉक्सिक होता है एनिमल हेल्थ के लिए।
चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which breed of buffalo possesses characteristics highly curled horn. तो इसका आंसर काफ़ी आसान है, आप सभी देख सकते हैं ये मुर्रा ब्रीड है बुफेलो की। इसके जो हॉर्न है देखिए ये जो है हसियाकार होते हैं, ये कर्ल्ड घुमावदार होते हैं। तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा मुर्रा बुफेलो। जो आपका ऑप्शन ए है मुर्रा हो जाएगा इसका उत्तर। मुर्रा जो ब्रीड होती है इसमें आपके जो है हसियाकार सींग पाए जाते हैं। और जो ये आपकी जाफराबादी ब्रीड है दोस्तों, इसमें आपके जो है डेवलप पाया जाता है। जाफराबादी ब्रीड में आपका जो है यहाँ पर डेवलप पाया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बुफेलो ब्रीड्स के बारे में। तो इसमें आपका जो मुर्रा ग्रुप आता है, इसमें आपका जो है मुर्रा, नीली राबी, कुंडी और गोदावरी ब्रीड्स आती हैं। नेक्स्ट आपका आता है गुजरात ग्रुप। इस ग्रुप में जो गुजरात रीजन में पाई जाती हैं ब्रीड्स बुफेलो की वो आती हैं। इसमें आपका सूरती हो गया और जाफराबादी आती हैं बेसिकली। नेक्स्ट आपका है उत्तर प्रदेश ग्रुप, इसमें आपका भदावरी और तराई ब्रीड्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट आपका है सेंट्रल इंडिया ग्रुप, इसमें आपका जो है नागपुरी, पंढरपुरी, मांडा, जेरांगी, संबलपुर, कालाहांडी ब्रीड्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट आपका है साउथ इंडिया ग्रुप, इसमें आपका जो है टोडा और साउथ कनारा ब्रीड्स पाई जाती हैं। टोडा काफ़ी इंपॉर्टेंट ब्रीड है, कई बार एग्जाम में पूछी गई है, इसको आपको याद रखना है। और जो आपकी भदावरी ब्रीड होती है ये आपकी आगरा साइड पाई जाती है और इसके मिल्क में हाईएस्ट जो है आपकी पाई जाती है फैट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the Biltmore stick is a tool used in. जो आपका बिल्टमोर स्टिक होता है, इसको आप देख सकते हो, ये डायग्राम बना हुआ, ये आपकी स्टिक है, इसको यूज करते हैं फॉरेस्ट्री में। फॉरेस्ट्री में इसको यूज किया जाता है। जो आपका ट्री होता है इसका जो डायमीटर होता है इसको नापने के लिए। देख लीजिए ट्री का डायमीटर है उसको नाप रहा है, तो इसके लिए इसको यूज करते हैं फॉरेस्ट्री में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following statement correctly defines the term transhumance. तो इसका जो उत्तर होगा दोस्तों वो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि आपका seasonal migration of people with their animal up and down the mountains. जो आपका माउंटेन्स एरिया में जो पीपल का माइग्रेशन होता है उसी को कहते हैं ट्रांसम्यूरेंस, ट्रांसह्यूमरेंस। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, which of the following is are sub mission under national livestock mission. तो इसमें आपका जो ऑप्शन दिए हुए उसमें आपका जो है पहला है sub mission on feed and fodder development, दूसरा आपका है sub mission on livestock census, तीसरा आपका है sub mission on innovation and extension, next आपका है sub mission on breeds development of livestock and poultry.
इसका जो उत्तर आपका होगा वो आपका हो जाएगा only first, second and fourth are true. यानी कि आपका जो है यहाँ पर आप देखिए जो आपका नेशनल लाइव स्टॉक मिशन है इसके अंतर्गत आपका जो है जो मिशन आते हैं उनमें पहला आपका है sub mission on fodder and feed development, दूसरा आपका आता है sub mission on livestock development, तीसरा आपका आता है sub mission on pig development in north eastern region, next आपका आता है sub mission on skill development technology transfer and extension. और जो आपकी ये स्कीम थी नेशनल लाइव स्टॉक मिशन, ये आपकी जो है 2014 में लॉन्च की गई थी और ये जो है सब स्कीम है व्हाइट रेवोल्यूशन की। इस स्कीम के जो उद्देश्य हैं वो क्या हैं? इस स्कीम के जो उद्देश्य हैं वो आपके हैं quantitative and qualitative improvement of livestock productivity. ये इसका बेसिक जो है इसके फीचर हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Pusa 1431 is a good variety of which crop released in year 2018। इसका जो राइट उत्तर है वो आपका हो जाएगा ग्रीन ग्राम। जो आपकी मूंग होती है, मूंग जिसको ग्रीन ग्राम कहते हैं, ये इसकी वैरायटी है। चलिए बात कर लेते हैं जो आपकी वैरायटीज रिलीज हुई थी 2018 में मूंग बीन की, उनके बारे में। तो आपका इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने मूंग बीन की दो वैरायटीज रिलीज करी थी 2018 में। पहली आपकी है पूसा 1371, जो कि आपका जो है हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड के लिए सुटेबल थी। दूसरी आपकी है पूसा 1431, ये आपकी नेशनल कैपिटल रीजन जो आपका एनसीआर रीजन है उसके लिए रिलीज की गई थी। तो ये आपको याद रखना है, दोनों वैरायटीज आपके अपकमिंग एग्जाम में आ सकती हैं। नेक्स्ट आपका है ग्रीन ग्राम, जिसे मूंग बीन या मूंग कहते हैं। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? विग्ना रेडिएटा, और ये आपका बिलोंग करता है लेगुमिनेसी या फेबेसी फैमिली से, और इसका ओरिजिन प्लेस क्या है? India, central Asia. चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है name of the silk worm which have one generation in a year and are characterized by large larval body size and good quality cocoon filaments but are susceptible to fluctuating environment and poor leaf quality. तो क्वेश्चन में ही आपको इसका आंसर मिल गया है। यहाँ पर लिखा हुआ है वन जनरेशन। जब जो है सिल्क वार्म में वन जनरेशन होती है तो वो आपका आता है यूनिवोल्टाइन सिल्क वार्म के अंतर्गत। तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा यूनिवोल्टाइन सिल्क वार्म। और जब जो है आपकी मोर देन वन जनरेशन होती है तो आपका वो आता है मल्टी वोल्टाइन सिल्क वार्म की कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका है बाई वोल्टाइन, इसमें आपकी जो है दो जनरेशन होती हैं। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये, इसमें आपको कॉमन सेंस यूज करना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which mushroom is most viable throughout the world whose commercial cultivation has already attained a hitech farming status and comprises more than 70% of India's total mushroom production. इसमें पूछा गया है कि आपका ऐसा कौन सा मशरूम की वैरायटी है जो जो है आपका इंडिया में मोर देन 70% मशरूम प्रोडक्शन में स्थान रखती है। तो इसका जो उत्तर है आपका वो आपका हो जाएगा बटन मशरूम। ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। बटन मशरूम जो होता है वो आपका जो है इंडिया में जो कुल प्रोडक्शन होता है मशरूम का उसका 70% केवल आपका बटन मशरूम का प्रोडक्शन होता है। चलिए आपको मैं दिखाता हूँ मशरूम की स्पीसीज के बारे में। तो आपकी जो मशरूम की स्पीसीज जो कल्टीवेशन की जाती है अपने इंडिया में वो आपकी तीन टाइप की होती है बेसिकली, जो भारत में कल्टीवेशन की जाती है लार्ज स्केल पे। पहला आपका आता है बटन मशरूम, इसी के बारे में बात मैं कर रहा था। ये आपका 70% जो कुल प्रोडक्शन होता है अपना मशरूम का अपने इंडिया में वो केवल इस मशरूम का होता है, बटन मशरूम का। दूसरा आपका आता है ओएस्टर मशरूम और तीसरा आपका आता है पैडी स्ट्रॉ मशरूम। ये आपका जो धान का स्ट्रॉ होता है उसमें इसको ग्रो करते हैं। तो ये आपकी जो है मशरूम की तीन स्पीसीज है जो आपकी इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हैं और इनको ग्रो की जाती है डिफरेंट रीजन में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, 1 hectare of chowki garden needs how much F I M with N P K of 260 ratio 140 ratio 140 kilogram. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा सॉरी 40 मीट्रिक टन। 1 हेक्टेयर जो आपका जो है चौकी गार्डन होता है इसको जो है 40 मीट्रिक टन चाहिए होती है एफ आई एम। चलिए बात कर लेते हैं अब जो है चौकी रियरिंग के बारे में। जो आपका चौकी रियरिंग होता है दोस्तों, सिल्क वार्म में बेसिकली जो है 5 डेवलपमेंट स्टेजेस होती हैं, 5 डेवलपमेंट फेजेस होती हैं जिनको इन स्टार बोलते हैं। और इन्हीं में आपकी जो सेकेंड स्टेज होती है वो कहलाती है आपकी चौकी। जो सेकेंड होती है स्टेज वो कहलाती है आपकी चौकी। और ये जो है टोटल 5 स्टेज होती हैं। सेकंड जो होती है स्टेज उसको कहते हैं चौकी। तो इसको आपको याद रखना है, इसी से संबंधित है आपका चौकी गार्डन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, the temperature and time combination for ultra high temperature sterilization of milk is. तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी 135 to 150 degree centigrade for 2 to 6 second. 135 से 150 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर 2 से 6 सेकंड के लिए, ये इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Under the Rashtriya Gokul Mission the two national Kamdhenu breeding centres are being established in which two states. इसमें जो आपके ऑप्शन दिए हुए ये दिए हुए हैं, तो इसका जो राइट उत्तर है वो आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश एंड आंध्र प्रदेश। यहाँ पर जो है दो कामधेनु ब्रीडिंग सेंटर स्थापित किए गए हैं अंडर राष्ट्रीय गोकुल मिशन। इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए भी। चलिए बात कर लेते हैं जो है राष्ट्रीय गोकुल मिशन के की पॉइंट्स के बारे में। जो आपकी राष्ट्रीय गोकुल मिशन स्कीम है इसको जो है दिसंबर 2014 में लागू किया गया था। दिसंबर 2014 से ये स्कीम जो है लागू की गई थी और ये स्कीम आपकी जो है पशुधन विकास योजना, जो आपकी राष्ट्रीय पशुधन विकास योजना है, इसके अंतर्गत इसको जो है लागू किया गया था। और इसका बजट क्या है आपका? इसका बजट आपका है 2400 करोड़ रुपए, जो कि आपका 2021 से 2026 के बीच तक का रहेगा ये बजट। अगर बात की जाए राष्ट्रीय गोकुल मिशन के बारे में, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, तो इसका इंपॉर्टेंस क्या है, ये जो है मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज करेगी और जो प्रोडक्टिविटी है बोवाइंस की, उनका मीट जो होता है उसको जो है मीट की जो ग्रोइंग होती है उसके डिमांड को बढ़ाएगी। इसके अलावा आपका जो है जो डेयरिंग एनिमल होते हैं, जो डेयरी बिजनेस है, इसको जो है करेगी पॉपुलर इंडिया में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, Ricinus communis is an important host plant of silk worm. तो ये आपका जो है एक प्लांट है जो कि आपका जो एरी सिल्क वॉर्म होता है इसका होस्ट प्लांट है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों सिल्क वॉर्म की स्पीसीज के बारे में और उनके होस्ट प्लांट के बारे में। तो पहला आपका आता है मलबेरी सिल्क। ये आपका जो है टॉप क्वालिटी सिल्क होता है, ये आपका क्रीमी वाइट कलर का होता है और इसकी जो स्पीसीज है वो है बॉम्बेक्स मोराई। इसको बोलते हैं मोरस एल्बा मलबेरी, इसका फूड प्लांट है। बॉम्बेक्स मोराई जो होता है ये आपका मोरस एल्बा मलबेरी प्लांट को ईट करता है। दूसरा आपका है इरी सिल्क, ये आपका क्रीमी वाइट कलर का होता है और इसकी क्वालिटी होती है मॉडरेट। इसका स्पीसीज क्या है, अटैकस रिसिनी, और इसका जो है फूड प्लांट क्या है, रिसिनस कम्युनिस कैस्टर, जो कि आपके क्वेश्चन में था, कैस्टर को बोलते हैं रिसिनस कम्युनिस। नेक्स्ट आपका है मूंगा सिल्क। मूंगा सिल्क जो आपका होता है वो लाइट येलो कलर का होता है और इसका जो सिल्क वॉर्म है उसकी स्पीसीज क्या है, एथेरिया एसेमा। और ये आपका जो है जो टेट्रांथस थेरा मोनोपोटेला इस प्लांट पे पाया जाता है।
नेक्स्ट आपका है टसर सिल्क। ये आपका जो है कॉपर ब्राउन कलर का इसका सिल्क होता है और इसकी जो सिल्क वार्म की स्पीसीज है वो कौन सी है? Atheria milata, Athalia fafia, Atheria roylei, Atheria pyrenini. और ये आपका जो है जिजिफर जुजुबा जो आपका होता है बेर प्लांट, उस पर पाया जाता है। जो आपका टमरे टमरेनेलिया स्पीसीज होती है इस पर पाया जाता है। जो आपका पाम ट्री होता है इस पर पाया जाता है। तो ये इसके होस्ट प्लांट हैं, ये सभी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Floor space requirement per animal for pregnant cow under covered area is. तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा 120 टू 140 स्क्वायर फीट। जो आपकी प्रेग्नेंट काउ होती है इसको फ्लोर स्पेस की आपकी जो है आवश्यकता होती है वो जो है 120 से 140 स्क्वायर फीट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Veneer grafting is the best method of propagation which is earlier sorry easier, economical, give high percentage of success and it's ideal for establishing in situ orchard of. तो जो आपका वीनियर ग्राफ्टिंग होती है ये आपका मैंगो क्रॉप में करते हैं। मैंगो क्रॉप में आपकी जो की जाती है वीनियर ग्राफ्टिंग। मैंगो आपका नेशनल फ्रूट है इंडिया का, इसको बाथरूम फ्रूट भी कहते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट हॉर्टिकल्चरल क्रॉप के बारे में और उनके प्रोपोगेशन मेथड के बारे में। पहला आपका आता है कटिंग। इसमें पहला आपका आता है हार्डवुड कटिंग। ये आपका जो है फिग में, ग्रेप में, पोमग्रेनेट में और रोज में करते हैं। दूसरा आपका आता है सेमी हार्डवुड कटिंग। ये आपका लेमन, मैंगो और जैक फ्रूट में की जाती है। नेक्स्ट आपका आता है सॉफ्ट वुड कटिंग। इसको apple, peach, plum, apricot, cherry और गुआवा में करते हैं। नेक्स्ट आपका है रूट कटिंग। इसको एप्पल, पियर, चेरी और गुआवा में करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है ग्राफ्टिंग। पहला इसमें है व्हिप ग्राफ्टिंग, इसको वालनट, एप्पल और पियर में करते हैं। दूसरा आपका आता है क्लेफ्ट ग्राफ्टिंग, इसको करते हैं आपका ग्रेप में, एवोकैडो में, एप्पल में, पियर में, प्लम में, कैमेलिया में। नेक्स्ट आपका है बार्क ग्राफ्टिंग, ये जो टेम्परेट फ्रूट्स होते हैं इनमें की जाती है। नेक्स्ट आपका है साइड ग्राफ्टिंग, ये आपका जो है मैंगो, एवोकैडो, बेर में करते हैं। नेक्स्ट आपका है अप्रोच ग्राफ्टिंग, इसको मैंगो, गुआवा, लीची में करते हैं। नेक्स्ट आपका है वीनियर ग्राफ्टिंग, जो आपके क्वेश्चन में था, ये आपका करते हैं मैंगो में। नेक्स्ट आपका है ब्रिज ग्राफ्टिंग, इसको जो है प्रोपोगेशन के लिए यूज नहीं करते हैं क्योंकि ये जो है फ्रूट को डैमेज कर देती है। सॉरी, इसको जो है as a propagation method use नहीं करते हैं, इसको यूज करते हैं जो है डैमेज फ्रूट को रिपेयर करने में।
नेक्स्ट आपका है बडिंग। इसमें पहला आपका आता है टी बडिंग, इसको जो है सिट्रस, प्लम, पीच, चेरी और बेर में करते हैं। नेक्स्ट आपका है पैच बडिंग, इसको जो है वालनट और पिका नट में करते हैं। नेक्स्ट आपका है चिप ग्रा बडिंग, इसको ग्रेप में करते हैं। नेक्स्ट आपका रिंग बडिंग, इसको पीच, प्लम, बेरी और मल, बेर और मलबेरी में करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है लेयरिंग, इसमें पहला आपका है टिप लेयरिंग, इसको ब्लैकबेरी और ब्लैक रसबेरी में करते हैं। नेक्स्ट आपका है सिंपल लेयरिंग, इसको ग्रेप और लेमन में करते हैं। नेक्स्ट आपका है माउंड और स्टूल लेयरिंग, इसको एप्पल रूट स्टॉक गूसबेरी में करते हैं। नेक्स्ट आपका है एयर लेयरिंग, इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, इसको लीची में करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है रनर्स, रनर्स के द्वारा जो है आप स्ट्रॉबेरी और स्पाइडर प्लांट को प्रोपेगेशन में करते हो। नेक्स्ट आपका आता है सकर्स, सकर्स को डेट पाम और बनाना के लिए यूज करते हैं। जो आपका बनाना होता है इसके लिए जो स्वार्ड सकर होता है आपका, स्वार्ड सकर, इसको यूज करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है सेपरेशन, इसमें आपका बल्ब होता है पहला, इसको यूज करते हैं ऑर्नामेंटल प्लांट्स के लिए। नेक्स्ट आपका है कॉर्म्स, इसको यूज करते हैं ऑर्नामेंटल प्लांट्स के लिए। नेक्स्ट आपका है डिवीजन, इसमें पहला आपका आता है रूट ट्यूबर्स, इनको यूज करते हैं स्वीट पोटैटो के लिए। स्टेम ट्यूबर इनको यूज करते हैं पोटैटो के लिए। नेक्स्ट आपका आता है राइजोम, इसको यूज करते हैं बनाना, जिंजर और टर्मेरिक के लिए। तो ये सभी कुछ इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पॉइंट हैं प्रोपगेशन मेथड के लिए, तो इनको आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following is a heavy dark coloured ferromagnesian trap rock like gabbro in composition but the textured are often weathered slowly, giving rise to rocky shallow soil and after sufficient weathering it give rise to highly productive soil. तो इसका जो उत्तर है आपका वो हो जाएगा ऑप्शन ए बेसाल्ट। एग्जाम में क्वेश्चन काफ़ी जो है लंबे लंबे आए थे, काफ़ी लॉन्ग क्वेश्चन थे और इसका इसमें जो है आपका डायरेक्टली आपको आंसर देना था, इसका आप ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर सकते इसके बारे में, क्योंकि इसमें आपको जो है direct point to point question पूछे गए थे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, with respect to the fibre of animal origin the term soft gold is coined by. जो आपका सॉफ्ट गोल्ड टर्म है ये किससे संबंधित है, किस एनिमल से संबंधित है? तो ये आपका जो है जो मोहेयर होता है, सीप होती है, सीप में आपका पाया जाता है मोहेयर, तो ये उससे संबंधित है। इसको जो है सॉफ्ट गोल्ड के नाम से भी जानते हैं मोहेयर को।
चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following nutrient is immobile in soil but mobile in plant. तो ये आपका हो जाएगा फास्फोरस। जो आपका फास्फोरस होता है दोस्तों, ये आपका सॉइल में जो है इमोबाइल होता है और आपका जो है प्लांट्स में मोबाइल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which is an important agronomic practice that only prevent soil erosion by dissipating kinetic energy of rain drops but also facilitates infiltration and improve soil structure with eventually enhance the crop yield. इसका उत्तर आपका हो जाएगा मल्चिंग। जो आपकी मल्चिंग होती है वो जो है जो इन्फिल्ट्रेशन होता है इसको रोकती है और आपका जो है सॉइल के मॉइस्चर को कंजर्व करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था आपका, which of the following program was introduced to bridge the gap between research system and extension system. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा option B, national agriculture extension programme. इस प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था जो आपका रिसर्च वर्क होता है उसको जो है लैब से लैंड तक पहुंचाने के लिए, लैब टू लैंड तक पहुंचाने के लिए आपका जो है एन ए ई पी प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप IBPS agriculture officer exam के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप agriculture gk प्लेटफॉर्म से आईबीपीएस एएफओ का मेंस और इंटरव्यू का कंप्लीट कोर्स ले सकते हैं। इस कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट स्टडी मटेरियल जो कि आपका ई बुक्स के फॉर्मेट में रहेगा। क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी जो आपकी प्रिंटेबल रहेगी और आपको 50 फुल लेंथ मॉक टेस्ट दिए जाएंगे। आपको लास्ट 12 ईयर के ओल्ड पेपर्स दिए जाएंगे। इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको इस कोर्स में दिया जाएगा और जो आपका करंट अफेयर की ई बुक है वो भी आपको इस कोर्स में प्रोवाइड की जाएगी मंथली वाइज। तो ये सारे फीचर्स आपको इस कोर्स में मिलेंगे। कोर्स को बाय करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। आप agriculture gk ऐप से या हमारी वेबसाइट से इस कोर्स को इनरोल कर सकते हो। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो है स्कीम्स के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स के बारे में जो कि जो है आपके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडीज़ है इनके द्वारा लॉन्च किए गए थे। इसमें पहला आपका आता है 1952 में कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, इसको लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंट ईयर है 1960, इसमें आपका national extension service programme launch किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1961, Intensive agricultural district programme launch किया गया था इसमें। नेक्स्ट आपका है 1964, इसमें आपका intensive agriculture area programme launch किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1965, इसमें आपका नेशनल डिमॉन्स्ट्रेशन प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1966 टू 67, इसमें आपका जो है high yielding varieties programme launch किया गया था और इस टाइम पर जो है अपने इंडिया में ग्रीन रेवोल्यूशन भी जो है स्टार्ट हुई थी। नेक्स्ट आपका आता है 1972, इस टाइम पे आपका ऑपरेशनल रिसर्च प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1974, इस टाइम पे कृषि विज्ञान केंद्रास लॉन्च किए गए थे और जो आपका प्रथम कृषि विज्ञान केंद्र है, जो आपका फर्स्ट कृषि विज्ञान केंद्र है, यह आपका तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के अंदर जो है इस्टेब्लिश हुआ था पौंडीचेरी में। नेक्स्ट आपका आता है 1974 टू 75, इसमें आपका training and visit system T and V programme launch किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1979, इसमें आपका नेशनल एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन प्रोजेक्ट जो कि आपका क्वेश्चन में था, इस प्रोग्राम को आपका जो है 1979 में लॉन्च किया गया था और इसको जो है लॉन्च किया गया था जो रिसर्च वर्क होता है उसको लैब से लैंड तक पहुंचाने के लिए, यानी कि आपका लैब टू लैंड प्रोग्राम भी जो है आपका 1979 में लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट आपका है 1998, इसमें आपके दो प्रोग्राम लॉन्च किए गए थे। पहला आपका है एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी आत्मा, दूसरा आपका है institute village linkage programme. Next आपका आता है 2000, इसमें आपका agriculture technology management centres एटिक्स की स्थापना की गई थी। तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, कुछ इंपॉर्टेंट ईयर और उनके कुछ इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है उसको देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है soil erosion can be controlled by agronomic measures if the slope is. इसका उत्तर आपका हो जाएगा लेस देन टू परसेंट। जब आपका लेस देन 2% स्लोप होता है तो आप एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस से सॉइल इरोजन को कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, काफी आसान क्वेश्चन था ये। Hexagonal system of planting accommodates more plants than square system by, तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा 15%। जो आपका स्क्वायर सिस्टम होता है इस सिस्टम से 15% मोर प्लांट आप लगा सकते हो हेक्सागोनल सिस्टम में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Which pest of guava deposit eggs in the soft skin of ripening fruits wherein on hatching the maggots into the fruit and feed the soft pulp and the infested fruits. So depression with dark greenish punctures and when cut open the maggots are visible and the infested fruits rot and fall.
तो इस क्वेश्चन का जो उत्तर है आपका वो हो जाएगा फ्रूट फ्लाई। जो आपके फ्रूट फ्लाई होते हैं, ये जो आपका गुआवा का फ्रूट होता है, इसमें जो है आपका घुस जाते हैं, इसके अंदर घुस जाते हैं इसकी सॉफ्ट स्किन में, और राइपनिंग फ्रूट जो आपके होते हैं उनमें हैचिंग करते हैं, उनमें एग्स देते हैं, और एग्स से जो आपके मैगट्स निकलते हैं वो आपके जो है फ्रूट के अंदर जो उसका पल्प होता है उसको खाते हैं और फ्रूट को कर देते हैं इन्फेस्टेड, और बाद में जो है फ्रूट जो है आपका सड़ जाता है और गिर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Hen and chicken is a physiological disorder of. जो आपका हेन एंड चिकन डिजीज है ये आपका ग्रेप का इंपॉर्टेंट डिजीज है, ये आपका ग्रेप क्रॉप में लगता है, आपको इसको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं हेन और चिकन डिजीज के बारे में। तो ये जो आपका डिसऑर्डर होता है ये आपका जिंक की डिफिशियंसी से होता है। देखिए यहाँ पर इसका डायग्राम बना हुआ है। इसमें क्या होता है, जो आपकी जो बेरीज होती हैं वो जो है इनका साइज छोटा हो जाता है और ये नॉर्मल शेप में आ जाती हैं। जो इनका नॉर्मल साइज होता है उससे छोटी हो जाती हैं। और अगर आप जो है फोलियर स्प्रे करते हो जिंक का फ्लावरिंग स्टेज में तो आप इस जो है डिसऑर्डर को कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, Van Bertalanffy propose the differential equation. ये इक्वेशन दी हुई इसको आप पढ़ लीजिए। Is use to measure fish parameter as a function time, identify positive parameter. तो इसमें आपके ये ऑप्शन थे और इसका उत्तर आपका हो जाएगा लेंथ एंड वेट। थोड़ा एक क्वेश्चन टफ था, तो ये क्वेश्चन आपका फिशरी साइंस का है, इसको भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ideal temperature and humidity during incubation of silkworm egg are dash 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 respectively. तो इसका जो उत्तर है आपका वो हो जाएगा option D, 25 degree Celsius temperature and 80% relative humidity चाहिए होती है आपका जो है, ये होती है आइडियल इंक्यूबेशन के लिए, सिल्क वार्म एग के इंक्यूबेशन के लिए आइडियल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, weed cause relatively more yield loss of rice when the crop is. इसका उत्तर आपका हो जाएगा डायरेक्टली सीडेड। जब आप जो है डायरेक्टली सीडेड क्रॉप को फील्ड में बो देते हो तो उससे जो है वीड का जो इन्फेस्टेशन होता है वो ज़्यादा होता है क्रॉप में, ज़्यादा लॉस होता है आप, आपकी क्रॉप में वीड से।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? The homestead agroforestry is common agro sorry is common age old practice in the state. तो इसका जो उत्तर आपका है वो आपका हो जाएगा असम। ये आपका असम स्टेट में की जाती है होम स्टेट एग्रोफॉरेस्ट्री। इसमें क्या होता है दोस्तों, बेसिकली जो आपका घर होता है, घर के ही जो है घर के बाहर जो आपका होता है उसी में आपका बना लेते हैं होम गार्डन, और उसी में आपके जो है प्लांट्स लगाते हैं। जो आपके फॉरेस्ट्री प्लांट्स होते हैं वो लगाते हैं, जो आपके फ्रूट्स प्लांट्स वगैरह होते हैं वो लगाते हैं अपने घर के आसपास ही। तो इसी को कहते हैं आपका होम स्टेट एग्रोफॉरेस्ट्री सिस्टम। इसको जो है असम राज्य में प्रैक्टिस किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Deendayal Antyodaya Yojana national rural livelihood mission day NRLM has a provision of uniform interest subvention across the district of the country at interest rate of 7% per annum on the credit from the banks per financial institution aviated by women self-help groups for maximum amount is of। तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा option C 3 lakh. Next question क्या है आपका? Increase nutritive value of transgenic potato is done by expressing a non allergic seed albumin gene AMA1 from. तो इसका जो उत्तर आपका है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन सी एमरेंथस हाइपोकॉन्ड्रियाक। इसके द्वारा जो है आपका जो न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है ट्रांसजेनिक पोटैटो की, इसको जो है इंक्रीज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Sorjan system of rice production is followed in. जो आपका सोरजान सिस्टम है इसको जो है इंडोनेशिया में प्रैक्टिस करते हैं। जो आपका इंडोनेशिया कंट्री है वहाँ पर इसको प्रैक्टिस किया जाता है। चलिए बात कर लेते हैं सोरजान सिस्टम के बारे में। ये देखिए, ये सोरजान सिस्टम की मैंने पिक ऐड कर रखी है, ये इसकी पिक है। अगर बात की जाए सोरजान सिस्टम की तो इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें आपका जो है जो मेड़ होती है उन पे जो है आपका जो है लगाते हैं राइस क्रॉप को और तारों को। राइस और तारो क्रॉप जो होती है उसको साथ में ग्रो करते हैं मेड़ों के ऊपर। और इसके साइड में देखिए पानी भरा हुआ है, तो ये आपका पानी भरा रहता है और इसको जो है प्रैक्टिस किया जाता है इंडोनेशिया में। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। और अब इसको जो है कहीं कहीं पर जो है अपने इंडिया में भी यूज किया जाना लग-, लगा है। जो आपका नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है इंडिया का, वहाँ पर भी इसको प्रैक्टिस किया जाना स्टार्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which element most important for biosynthesis of oil in groundnut. तो इसका जो उत्तर है आप सभी को पता होगा, सल्फर होगा, क्योंकि जो सल्फर आपका होता है वो जो है किसी प्लांट में ऑयल के सिंथेसिस के लिए आवश्यक होता है। सल्फर इसका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following foreign dairy breeds of cattle is used for cross breeding purpose in India, cow of which have straight top lines, level rumps, sharp withers, head have a double dish, inclined to be nervous and sensitive. Bulls are often vicious, capable of utilizing roughage efficiently, can withstand tropical and humid climate. तो इसका जो उत्तर आपका है वो आपका हो जाएगा जर्सी। जो आपकी जर्सी ब्रीड होती है इसको यूज करते हैं क्रॉस ब्रीडिंग के लिए अपने इंडिया में, और जर्सी के मिल्क में आपका जो है फाइव परसेंट फैट पाई जाती है। जितनी भी आपकी विदेशी नस्लें हैं, जो आपकी फॉरेन की ब्रीड हैं कैटल की, उनमें जो हाईएस्ट आपका फैट होती है वो आपकी जर्सी ब्रीड में पाई जाती है। ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इसका जो मिल्क होता है उसमें जितनी भी फॉरेन ब्रीड है उसमें जो है जो हाईएस्ट फैट परसेंटेज होता है मिल्क में वो आपका जर्सी के ब्रीड दूध में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, T M B tea mosquito bug is a major pest of. तो जो आपका टी मॉस्क्यूटो बग है ये आपका जो मेजर पेस्ट है कैजू नट का, और दूसरी आपकी क्रॉप हो जाएगी टी। ये टी के अलावा जो आपका कैजू नट होता है इस क्रॉप का जो है मेजर पेस्ट है। तो ये आपके ऑप्शन में टी है नहीं, इसलिए ऑप्शन में जो दूसरी क्रॉप है वो आपकी है कैजू नट, तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा कैजू। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which one of the following term is related to pig. जो आपका फैरोइंग होता है ये आपका जो है संबंधित है पिग से, और ये जो है आपकी एक्ट ऑफ बर्थ, पिग में जो आपका एक्ट ऑफ बर्थ होता है उसको हम कहते हैं फैरोइंग। काल्विंग आपका जो है कैटल में होता है, किडिंग आपका होता है गोट में, ब्रूडिंग ये आपका पोल्ट्री में होता है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं जो आपका पिग होता है उसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो जो आपका बैरो होता है, बैरो क्या होता है? कैस्ट्रेटेड मेल पिग और होग। जो आपका कैस्ट्रेटेड होता है, जो आपका बधिया किया हुआ पिग होता है मेल, जिसको होग कहते हैं, उसको कहते हैं बैरो। दूसरा आपका आता है बोर। बोर क्या होता है? Mature female, sorry mature male. जो आपका मैच्योर मेल होता है पिग का, उसको कहते हैं हॉग, बोर सॉरी। नेक्स्ट आपका आता है gilt, young female of pig को कहते हैं गिल्ट। नेक्स्ट आपका है शॉर्ट, शॉर्ट कहलाती है आपकी जो है यंग मेल पिग को कहते हैं शॉर्ट। और पिगलेट क्या होता है दोस्तों? ये आपका जो है न्यू बॉर्न पिग होता है, उसको कहते हैं पिगलेट। नेक्स्ट आपका होता है पिग, जो आपका यंग पिग होता है उसको कहते हैं, सॉरी जो आपका यंग हॉग होता है उसको कहते हैं पिग। नेक्स्ट आपका है सो, ये मैच्योर फीमेल को कहते हैं। नेक्स्ट आपका है पोर्क, पोर्क आपका जो मीट होता है सुअर का, उसको कहते हैं। फैरोइंग आपका होता है एक्ट ऑफ बर्थ, जो कि आपके क्वेश्चन में दिया हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है उसको देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है परमिजियानो रेजिनो इज. ये क्वेश्चन थोड़ा अलग हटके था, आपके सिलेबस के बाहर से क्वेश्चन पूछ लिया गया था आपके एग्जाम में। तो इसका जो उत्तर है वो आपका हो जाएगा option A, very hard ripened variety of Parmesan cheese of Italy. ये क्वेश्चन आपका जो है डेयरी साइंस का क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है काफ़ी टफ था आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जनरली आप लोग नहीं पढ़ते हो, तो ये काफ़ी टफ क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following is not a breed of goat. तो इसमें आपकी जो एंग्लो न्यूबियन है ये भी गोट की ब्रीड है, अंगोरा, बीटल और गद्दी ये सभी जो है गोट की ब्रीड हैं। जो आपकी भाखरवाल है ये आपकी जो है भेड़ की ब्रीड होती है। इसका उत्तर आपका हो जाएगा भाखरवाल। भाखरवाल आपकी जो है भेड़ की ब्रीड होती है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपकी जो है भेड़ की ब्रीड है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, which of the following fodder crop may produce gum. तो इसका जो उत्तर आपका है वो हो जाएगा ऑप्शन सी ग्वार। जो आपका ग्वार होता है दोस्तों, ग्वार क्रॉप में हम जो गम होता है वो इससे प्राप्त किया जाता है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप food corporation of India FCI exam की प्रिपरेशन कर रहे हो Assistant grade 3 technical post के लिए, तो आप agriculture gk प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स बाई कर सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के according complete notes phase 1 phase 2 के लिए, प्रिंटेबल ई बुक्स आपको मिलेंगी, क्वेश्चन बैंक आपको दी जाएगी, फुल लेंथ मॉक टेस्ट आपको दिए जाएंगे फेज 1 फेज 2 के लिए, यूट्यूब क्लासेस क्लास नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपका 1499 रुपीज़। इस कोर्स को बाई करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया गया है। agriculture gk ऐप और हमारी वेबसाइट agriculture gk डॉट इन से आप इस कोर्स को बाई कर सकते हो। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल भी कर सकते हो, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, a classical example of anadromous fishes affected due to obstruction of their migratory pathway by dam is. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, टेन्युलोसा इलिशा। ये आपकी फिश की एक स्पीसीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था आपका, लास्ट क्वेश्चन दोस्तों है ये, dash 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 are commercial of agri venture established by trained agriculture professional which may include maintenance and custom hiring of farm equipments, sale of input and other services in agriculture and allied areas, including post-harvest management and market linkage for income generation and entrepreneurship development. तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा एग्री बिजनेस सेंटर्स। ये जो लिखा हुआ है ये, ये जो है आपका एसी एंड एबीसी जो स्कीम है, एसी एबीसी स्कीम, इस स्कीम के अंतर्गत जो है ये सारी चीज़ें आती हैं और जो ये स्कीम करता है एग्री ग्रेजुएट वो जो है एग्री बिजनेस सेंटर्स खोल सकता है। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अब agri business AC and ABC scheme के बारे में। जो आपकी एसी एबीसी स्कीम है उसके बारे में, तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है, agri clinic and agri business centre scheme. इसको जो है आपका 2004 सॉरी इसको जो है 2002 में लॉन्च किया गया था, 2002 में इसको लॉन्च किया गया था और इसको जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, नाबार्ड और मैनेज, इन तीनों से के जो है जॉइंटली इसको लॉन्च किया गया था, इन तीनों के कॉम्बिनेशन से। तो ये आपको याद रखना है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जो आपकी AC and ABC scheme है इसको जो है नाबार्ड, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और जो आपका मैनेज है, इन तीनों के जॉइंटली इसको लॉन्च किया गया था 2002 में।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपके लिए हमारी ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको agriculture कॉम्पिटिटिव एग्जाम की क्लासेस और एग्रीकल्चरल एग्जाम की जॉब की अपडेट्स मिलती रहेंगी। इसके अलावा आपको एग्जाम ओरिएंटेड क्लासेस भी प्रोवाइड की जाती हैं। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप agriculture gk ऐप को इंस्टॉल कर सकते हो और आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हो। Agriculture gk ऐप पे आपको अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे एग्रीकल्चर एग्जाम्स के लिए। आप उन कोर्सेज को इनरोल कर सकते हैं। Thank you so much, God bless you.